जय हिंद साथियों, एग्ज़ाम फ़तेह 2.0 में आप सभी का स्वागत करता हूँ। एसएससी की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ है, जो कि आप लोग यहाँ पर डेट भी देख पा रहे होगे, 20 जून यहाँ पर डेट लिखी हुई है। तो ये नोटिस क्या कहता है भाई, क्या ये ssc gd की नई वैकेंसी के बारे में बता रहा है? यहाँ पर सत्तर हज़ार वैकेंसी के बारे में लिखा हुआ है। तो ये क्या सत्तर सत्तर हज़ार वैकेंसी जो है ssc gd के संबंध में है, यानी कि ssc gd की ये वैकेंसी है या ssc gd की ये वैकेंसी नहीं है, कोई अदर वैकेंसी है। तो उसके लिए तो सबसे पहले हमको भैया नोटिस पढ़ना होगा, जो कि अभी अभी बिल्कुल आया है, ऑफिशियल है, बिल्कुल ये फेक नहीं है, बिल्कुल ऑफिशियल है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देख लेते हैं भाई हम लोग। लिखा हुआ है the commission in its continuous efforts to expedite recruitment process, यानी कि ठीक है, would be taking up the process of filling of about सत्तर हज़ार एडिशनल वैकेंसीज, यानी कि जो कमीशन है वो अपने कामों में तेज़ी ला रहा है और इस कामों में तेज़ी ला, ला रहा है और उसके अलावा उसने सत्तर हज़ार एडिशनल वैकेंसीज़ दी हैं। यानी कि सत्तर हज़ार एडिशनल वैकेंसीज़ का मतलब क्या है, जो पुरानी वैकेंसी हैं उसको इसमें नहीं जोड़ा गया है, ये नई वैकेंसी है सत्तर हज़ार, ठीक है, जो अलग-अलग पदों पर आएंगी। Notice of specific examination will be uploaded on its website in due course, यानी कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर डाल दिया जाएगा, जो भी सूचना मिलेगी। उसके बाद लिखा है the candidate are advise to visit, अच्छा लिखा है कैंडिडेट को एडवाइस दी जा रही है कि वो विजिट करते रहें ऑफिशियल वेबसाइट को, commission at regular intervals for intervals for further updates. तो फ-, और अपडेट्स पाने के लिए जो है जो भी कोई अपडेट्स आएगी वो ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आएगी, तो वहाँ पर विजिट करते रहे, ऐसा ये बोलना चाह रहे हैं। तो कुल मिला के देखिए, मैं अगर आपसे बात कहूँगा बताऊँ तो जो ssc gd वाली वैकेंसी है ना, वो कब आएगी, वो 2023 के फरवरी महीने में आएगी, फरवरी महीने में आएगी 2023 के उसके आवेदन शुरू हुए, तो उसके भी लगभग ऐसी सत्तर या साठ या सत्तर हज़ार पर भर्ती आएगी, ठीक है। लेकिन ये ssc gd की वैकेंसी नहीं है, मैं आपको बता दूं। जैसे कि एसएससी में कई सारे पद होते हैं ना, एसएससी में कई सारे पद होते हैं, सीजीएल के होते हैं, एमडीसी, एल, एलडीसी के होते हैं, एमटीएस के होते हैं, सीएचएसएल के होते हैं, फेजेस के होते हैं, तो ये उनके बारे में यहाँ पर बातचीत कही गई है, ठीक है। ssc gd से इसका कोई भी लेना देना नहीं है। अगर कोई भी बंदा वीडियो बना के आपको ये बता रहा है कि ये ssc gd की वैकेंसी है, तो वो आपको भ्रम में डाल रहा है, आपको कंफ्यूज कर रहा है, ठीक है। तो ये भैया एसएससी की वैकेंसी है, आपको पता होगा कि आने वाले समय में चुनाव भी आने वाले हैं, ठीक है। तो आ, मोदी ने ये भी कहा है कि अगले दे-, अगले डेढ़ साल में दस लाख रोज़गार देंगे, ठीक है, यानी कि चुनाव से पहले पहले दस लाख लोगों तक रोज़गार पहुंचा देंगे, ठीक है। तो उसके तहत ये सत्तर हज़ार तो भैया वैकेंसी कम है, अभी और भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। सत्तर हज़ार तो यही हो गई, लगभग साठ से सत्तर हज़ार ssc gd में भी वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। तो डेढ़ लाख वैकेंसी तो लगभग यहीं पर हो गई, ठीक है। तो कुल मिला के यही आप सभी लोगों को जानकारी देना थी, ठीक। अगर आपको, ठीक है, एसएससी की, एसएससी से संबंधित हर एक अपडेट पाना है तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।